फ्रांस इन दिनों हिंसा की आग में झुलस रहा है। मंगलवार को राजधानी पेरिस के पास 17 वर्षीय एक युवक को ट्रैफिक पुलिस द्वारा गोली मारे जाने के बाद देश में हिंसा भड़क उठी। हालात इतने खराब हो चुके हैं कि बीते चार दिनों में राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन को दो बार आपातकालीन बैठक बुलानी पड़ी। गृह मंत्री ने कहा है कि वो आपातकाल की आशंकाओं को खारिज नहीं कर रहे हैं। कई शहर धू धू कर जल रहे हैं। सरकार सुरक्षा बलों की अधिक तैनाती कर रही है। इस बीच जानना जरूरी है कि आखिर फ्रांस में हिंसा क्यों हो रही है, घटनाओं की शुरुआत के बाद से अब तक क्या हुआ, स्थिति से निपटने के लिए सरकार क्या कर रही है, क्या देश में आपातकाल लगाने जैसी स्थिति बन गई है और प्रदर्शनकारी क्या आरोप लगा रहे हैं। चलिए समझते हैं। पहले जानते हैं फ्रांस में हिंसा क्यों हो रही है। राजधानी पेरिस के उपनगर नानतेरे में मंगलवार को ट्रैफिक नियम तोड़ने के आरोप में ट्रैफिक पुलिसकर्मी ने एक किशोर नाइल को गोली मार दी। इससे उसकी मौत हो गई। पहले पुलिस ने दावा किया कि नाइल ने पुलिसकर्मियों पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की, जिस पर पुलिस ने गोली चलाई। हालांकि घटना का वीडियो सामने आने के बाद पुलिस का दावा गलत निकला। पुलिस का कहना था कि मरने वाला नौजवान कथित तौर पर गलत तरीके से कार चला रहा था, उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं था। जब उसने भागने की कोशिश की तो गोली चलानी पड़ी। बता दें कि मरने वाला नागरिक अफ्रीका मूल का था। वीडियो में साफ-साफ दिखता है कि नानतेरे की एक सड़क पर दो पुलिस अफसर पीले रंग की कार को रोककर बातचीत करते हैं। इस दौरान कुछ बहस होती है और ड्राइवर अचानक कार को तेजी से दौड़ाता है। तभी पुलिस अफसर ड्राइवर के सिर में गोली मार देता है और ये कार जाकर दीवार से टकरा जाती है, जिससे नाबालिग की मौत हो जाती है। वीडियो में साफ-साफ दिखता है कि नाइल को एक चेक पॉइंट पर दो ट्रैफिक पुलिसकर्मी रोकते हैं। आगे जब वो अपनी कार आगे बढ़ाने की कोशिश करता है तो एक पुलिसकर्मी नाइल को कहता है कि तुम्हारी गर्दन में गोली मार दूंगा। इस बीच साथी पुलिसकर्मी दूसरी पुलिसकर्मी को कहता है कि इसे मार दो। इतना कहते ही दूसरा पुलिसकर्मी फायर कर देता है। आरोपी पुलिस को जेल भेज दिया गया है। अब जानते हैं कि कौन है नाइल जिसकी हत्या हुई है। सत्रह साल के नाइल अल्जीरियाई और मोरक्कन मूल के फ्रांसीसी नागरिक थे। वो फिलहाल सेंट्रल पेरिस से 15 मिनट की दूरी पर स्थित नानतेरे में रह रहे थे। उनकी दादी ने बताया कि वो मैकेनिक बनना चाहते थे। नाइल एक स्थानीय रग्बी टीम में भी खेलते थे, जो एक फ्रांसीसी संघ ओवले सिटायेन का हिस्सा था। नाइल के परिवार के एक वकील ने बताया कि उनका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं था, लेकिन नानतेरे के शीर्ष अभियोजक पास्कल प्राचे ने कहा है कि पुलिस के लिए किशोर यातायात नियमों का पालन न करने के लिए जाना जाता था और ऐसी घटना के लिए किशोर को सितंबर में किशोर अदालत में समन किया गया था। अब जानते हैं कि घटना के बाद से अब तक क्या हुआ। नाइल की हत्या के बाद प्रदर्शनकारी सड़क पर उतर आए। प्रदर्शनकारियों के हाथों में पुलिस की हत्या लिखी तख्तियां थीं। प्रदर्शनकारी नाइल की मौत के लिए देश में नस्लीय पूर्वाग्रह को जिम्मेदार मान रहे हैं। यही कारण है कि देश में विरोध भड़क गया है और सैकड़ों सरकारी इमारतें क्षतिग्रस्त हो गई हैं। शुरुआत में गुस्साए लोगों ने पथराव आगजनी शुरू कर दी। कई वाहनों में आग लगा दी गई। नानतेरे शहर में प्रदर्शनकारियों ने आगजनी की। धीरे धीरे हिंसा देश के अलग अलग हिस्सों में फैल गई। बसों में आग लगा दी गई। फ्रांस के दक्षिणी शहर तोलाउस में पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच पथराव हुआ। हिंसा शुरू होने के तीसरे दिन शुक्रवार को फ्रांसीसी राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रॉन ने दूसरी बार आपातकालीन बैठक बुलाई। एक चिंताजनक घटनाक्रम में मार्सिले शहर की सबसे बड़ी लाइब्रेरी में दंगाइयों ने तोड़फोड़ की और आग लगा दी। शनिवार को भी जगह जगह दंगे और प्रदर्शन देखने को मिले। लगातार बढ़ता विरोध खतरनाक रूप लेता जा रहा है। कहीं पुलिस पर गोलीबारी, कहीं बैंक को उड़ा दिया गया, कई जगह दंगाइयों ने बसों को आग लगा दी। इस नस्लीय हिंसा का असर दूसरे देशों में भी देखने को मिल रहा है। नाइल के समर्थन में दक्षिणी अफ्रीका में भी प्रदर्शन हो रहा है। यहाँ के छोटे से क्षेत्र कैन में आसपास के क्षेत्र में प्रदर्शन के दौरान घने काले धुएं के गुब्बारे उठते देखे गए, जिससे सड़कें धुंधली हो गईं। यहाँ सुरक्षा बल प्रदर्शनकारियों को रोकने की कोशिश कर रहे थे। जानकारी के मुताबिक दंगाइयों ने एप्पल स्टोर में भी लूटपाट की। एक बार प्रदर्शनकारियों के आरोप को भी समझते हैं। विरोध प्रदर्शन में शामिल लोगों का दावा है कि नाइल का अल्पसंख्यक होना उसकी हत्या की एक वजह थी। उन्होंने फ्रांस में अल्पसंख्यक समुदायों के खिलाफ भेदभाव का आरोप लगाया है। जानकारी के लिए बता दें कि फ्रांस उन्हीं देशों में से एक है जहां भारी मात्रा में अन्य देशों से प्रवासी लोग आए हुए हैं। भेदभाव विरोधी प्रचारकों का कहना है कि नाइल की मृत्यु का कारण उनकी जाति थी। शुक्रवार को एक बयान में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त के एक प्रवक्ता ने फ्रांस में नस्लवाद और कानून प्रवर्तन में भेदभाव के गहरे मुद्दों को हल करने का आह्वान किया। जान लेते हैं कि स्थिति से निपटने के लिए सरकार क्या कर रही है। पूरे फ्रांस के अलग अलग शहरों में गश्त करने के लिए चालीस हजार से अधिक पुलिस अधिकारियों को तैनात किया गया है। इस बीच फ्रांसीसी सरकार का कहना है कि किशोर की हत्या के बाद चौथी रात हुए दंगे में तेरह सौ ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया गया है और दो सौ से अधिक पुलिस अधिकारी घायल हुए हैं। अकेले पेरिस में पाँच हजार सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए थे। फ्रांसीसी प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बॉर्न ने कहा है कि सरकार व्यवस्था बहाल करने के लिए सभी विकल्पों पर विचार कर रही है, जिसमें आपातकाल की घोषणा करना भी शामिल है। अब राष्ट्रपति मैक्रॉन की प्रतिक्रिया को भी समझते हैं। हालात को देखते हुए मैक्रॉन ने ब्रुसेल्स में शुक्रवार तक चलने वाले यूरोपीय परिषद शिखर सम्मेलन में हिस्सा नहीं लिया। राष्ट्रपति ने फ्रांस में जश्न मनाने वाले कार्यक्रमों और कई समारोह सहित सभी बड़े पैमानों पर कार्यक्रमों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की। इसके साथ ही उन्होंने माता-पिता से अपने बच्चों को घर पर रखने का आग्रह किया। मैक्रॉन ने हिंसा को रोकने के लिए मदद के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का भी आह्वान किया। उन्होंने टिकटॉक और स्नैपचैट से सबसे संवेदनशील सामग्री को वापस लेने और उन उपयोगकर्ताओं की पहचान करने के लिए कहा जो अव्यवस्था को पैदा करते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो फ्रांस में हालात बेहद खराब हैं। ऐसे में आपातकाल लगना लगभग तय माना जा रहा है। अब देखना ये होगा कि सरकार इस घटना को कैसे संभालती है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।